जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपके लिए कुछ अचूक से उपाय लेके आती हूँ। आज भी मैं कुछ ऐसा ही उपाय लेके आई जिसको करने से आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या वो सारी दूर हो सकती है। जैसे कि आप जानते हैं कि सावन का जो सोमवार होता है उस दिन व्रत रखा जाता है भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए। मंगलवार के दिन भी एक व्रत रखा जाता है जो हम माता पार्वती के लिए रखते हैं, मंगला गौरी व्रत। जी हाँ, मंगला गौरी गौरी जो व्रत का होता है बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली, माता पार्वती को प्रसन्न करके अपने जीवन में आ रही किसी भी बाधाओं को दूर करने के लिए यह व्रत सुहागने महिलाएं या कुंवारी लड़कियां रखती हैं। अगर आपने इस दिन कुछ उपाय अचूक से हैं अगर कर लिए तो अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कोई भी समस्या वो अवश्य दूर होगी। बहुत ही सरल, बहुत ही आसान सा ये उपाय है। आपने करना क्या है, मंगलवार के दिन जिस दिन माता पार्वती के लिए आप ये व्रत रख रहे हैं, मंगला गौरी व्रत, जैसे कि सोमवार का जो सावन का सोमवार का व्रत होता है वो भगवान शिव को समर्पित है, वैसे ही मंगलवार के दिन अगले ही दिन का जो व्रत मंगला गौरी व्रत जिसे हम जानते हैं वह माता पार्वती को समर्पित है। आपने उस दिन यह व्रत पूजा पाठ आराधना करनी है और आप ये कुछ अचूक से उपाय जो आप कर, कर लीजिए। आपने करना क्या है कि एक लाल कपड़े में जब आपने पूजा आराधना करी है तो अपने मंदिर में ही माता रानी के समक्ष लाल कपड़ा छोटा सा ही चाहिए आपको, उस पर थोड़ी सी सौंफ आप बांध के रख लीजिए। आपकी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है, अगर आप विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करना चाहते हैं तो आप लड़कियां कर सकती हैं। अगर दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की कोई समस्या आ रही है तो सुहागन महिलाएं भी कर सकती हैं। कोई दोष है, मंगल दोष, तो उसके लिए भी यह उपाय किया जा सकता है। आपने सौंफ बांध ली है कपड़े में, उसे बांध के माता पार्वती से आपने प्रार्थना करनी कि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की जो भी समस्या है वो उसे दूर करें। मंगल दोष है तो उसे भी दूर करे। तो इस तरह से आपने उठा के उसने उस कपड़े को जो पोटली बनी हुई है सौंफ की, वो आपने अपने शयन कक्ष मतलब कि अपने कमरे में, बेडरूम में रख लेना है। आपके जीवन की जो भी समस्या है वो अवश्य दूर होगी। दूसरा आपने करना है कि एक लाल रंग का वस्त्र लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा ही चाहिए, और दो मुट्ठी मसूर की दाल, लाल मसूर की दाल। ईजिली आप सबको ये पता है कि लाल मसूर की दाल कैसी होती है। आपने वो दाल ले आने है, उसमें एक मुट्ठी फिर दो मुट्ठी, दो मुट्ठी दाल आप उसे बांध दीजिए और आपकी जो भी मनोकामना, जिस भी मनोकामना से आप ये करने जा रहे हैं उपाय, अगर विवाह संबंधी अड़चने हैं या आपके घर में माता लक्ष्मी का वास नहीं हो रहा है या अच्छी नौकरी नहीं मिल रही है, कोई भी ये उपाय कर सकता है मंगलवार के दिन, माँ मंगला गौरी व्रत के दिन, सोमवार के जस्ट अगले दिन सावन में। तो आप ये उपाय कोई भी कर सकता है। माँ अपने बच्चों के लिए भी कर सकते हैं। तो आपने इस तरह से मसूर की दाल दो मुट्ठी लेके गांठ बांध के किसी गरीब को दान करनी है, आपकी जो भी मनोकामना है वह बोलते हुए। तो आप देखेंगे कि जैसे भी आपने ये चार मंगलवार के दिन उपाय करा सावन में, आपके बच्चे के जीवन में या आपके स्वयं के जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है वो सारी दूर हो जाएगी।
और इस दिन आप खास तौर से शुद्ध शाकाहारी भोजन ही ग्रहण करें और किसी भी हनुमान मंदिर में जाके आप एक घी का दीपक अवश्य जलाएंगे। माता पार्वती और भगवान शिव के मंदिर में भी जाके आपने शिवलिंग के पास में भी आपने एक दीपक अवश्य जलाना है। दो दीपक आपने आटे के बना लेने हैं और फिर उसके अंदर आपने दीपक घी का करके एक हनुमान मंदिर में हनुमान जी के समक्ष और एक आपने शिवलिंग के के पास में ये दीपक अवश्य जलाना। आपकी जो भी मनोकामना है वह बोलते हुए आपकी जितनी भी अड़चने हैं वो सारी दूर होगी, आपकी सारी मनोकामना पूर्ण होगी। और इस दिन अगर संभव हो सके, आपकी क्षमता हो, तो आप किसी भी प्रकार की कोई भी मिठाई हो वो अगर आप दान कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप अवश्य दान कीजिए। तो इससे भी माता पार्वती अवश्य प्रसन्न होती हैं और आपके जीवन की हर परेशानी को दूर करते हैं। अब मुझे आगे दीजिए, मैं फिर आऊँगी इसी तरह के बहुत ही सरल, बहुत ही आसान से अचूक उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा दोस्तों।